थावनवा मैच, IPL 2022 का अभी-अभी समाप हुआ है, डेली कैपिटल्स ने बहुत बड़ी जीत हासिल की है, आट विटो से और इस विजय के सबसे बड़े हीरो थे, मिचल मार्श, जिनके आल राउंड प्रदर्शन के कारण डेली कैपिटल्स ने एक बहुत बड़ी जीत हासि की राजिस्तान रॉयल्स के किलाव, तीवाई पाटिल्स स्टेडियम में खेला गया था यह मुकाबला, नवार्सी रन मनाया है, मिचल मार्श ने, दो विकेट निकाल है, और राजे शादर जी मेरे साथ है, वो सही माइने में आज प्लेयर आउफ दे मैच थी। वाकर्शित किया और एक उम्दा मैतरीन पारी उन्होंने यहाँ पर बल्लेबाजी में केली है, और जिस प्रकास से आठ विकेटों के साथ दिली कैपिटल ने मुकाबला जीता है, अंक तालिका में वे बारा अंक लेकर खुशियों के साथ आज अपने घर लोटे हैं, राज विकेटों के साथ दिली कैपिटल के टीम ने जीत लिया आज दीवाई पाटिल के मैदान पर, तो कहानी जिस प्रकार से गेंबाजी की रही, राजिस्तान रॉल्स के केमे में कुछ था नहीं, आज यहाँ पर उनकी गेंबाजी में कहने के लिए चंदरिश, बिल्कुल दे, एक नजर पॉइंट स्टेबल पर डाल देते, क्या हाल है, आज के मैच के बाद पॉइंट स्टेबल पर, चली देखिए, राजिस्तान रॉल्स अभी भी तीसरे पाइदान पर है, डेली कैपिटल्स अभी भी पांच पर पाइदान पर है, पर डेली कैपिटल्स को दो अंक पर आप्त हुए 12 points पर पोइंच चुक है 12 match के बाद और Rajasthan Royals अब भी 14 point पर है तो जो playoff के लिए जो dawण है अभी भी बहुत cut in dawण बना हुआ है Gujana Titans के लिए कोई तक्लीफ की बात निया वो playoff में पहले ही पोइंच चुके हैं पर आज के मैच के बाद राजिस्तान रोइस के लिए एक चिंता का विशे है और डेली के अपिटल्स के लिए है अब एक होप है एक उमीद की किरन है कि वो शायद इस प्लेयाउफ में पहुंच जाएं